Hi friends, welcome to MKV special tech education. My dear friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे वेस्टर्न रेलवे के अपडेट्स के बारे में। वेस्टर्न रेलवे से लगातार नए अपडेट्स आते रहे हैं। अगर आपने भी वेस्टर्न रेलवे के 3591 पदों के लिए आवेदन किया हुआ है और आप भी जो है ईमेल का इंतज़ार कर रहे हैं या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का इंतज़ार कर रहे हैं या फिर ज्वाइनिंग का इंतज़ार कर रहे हैं, तो सारी डिटेल आपको इस वीडियो में मिलेगी। अगर आप अभी भी हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। इसके अलावा बेल आइकॉन को प्रेस करके आल के ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिए, जिससे हमारी सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। तो यहाँ पर हम वेस्टर्न रेलवे के अलावा अदर रेलवे बोर्ड की भी बात करेंगे, वहाँ के अपडेट्स के बारे में बात करेंगे, मुंबई के हर डिवीज़न की बात करेंगे, यानी वेस्टर्न रेलवे के हर डिवीज़न की बात करेंगे कि कहाँ पर क्या अपडेट्स चल रहा है। तो सबसे पहले हम बताना चाहते हैं कि ये ईमेल जो है हमें प्राप्त हुआ है महाराष्ट्र के एक हमारे सहयोगी के माध्यम से। हम उनका धन्यवाद करते हैं कि उन्होंने हमें ईमेल भेजा, जिसकी वजह से हम आपको ये इन्फॉर्मेशन दे पा रहे हैं। तो यहाँ पर अगर आपको भी किसी प्रकार का कोई मैसेज आता है इम्पोर्टेंट, जो कि हमारे जो है लोगों को या आपने साथियों के लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है, तो वो आप हमें शेयर ज़रूर कर सकते हैं। आप हमें शेयर कर सकते हैं हमारी ईमेल आईडी पर mkvspecialtech@gmail.com हमारी ईमेल आईडी है। ईमेल आईडी हम एक बार रिपीट करेंगे, mkvspecialtech@gmail.com पर आप हमें शेयर कर सकते हैं। आपकी पर्सनल जानकारी कभी भी कहीं भी शेयर नहीं की जाएगी। ओके, तो यहाँ पर अगर आप भी जो है अदर लोगों की हेल्प करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि ये जो अपडेट आया हुआ है अगर आपको पता चला है तो और अदर लोगों को जानकारी हो, तो आप हमें ज़रूर शेयर करें। तो यहाँ पर देख सकते हैं ईमेल के माध्यम से हमें प्राप्त हुआ है। डियर कैंडिडेट, अप्रेंटिसशिप एक्ट 1961 के तहत अप्रेंटिस प्रशिक्षुओं का चयन, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, रेलवे भर्ती सेल आरआरसी वेस्टर्न रेलवे द्वारा दिनांक 18 मई 2021 को निर्गत अधिसूचना संख्या अप्रेंटिस की बात करेंगे तो इस ईमेल में अटैच कॉल लेटर और उपरोक्त संदर्भानुसार आपको यह सूचित किया जाता है कि 17 अगस्त 2021 को जारी कॉल लेटर में शामिल नाम और निर्देशों के तहत आपके द्वारा संबंधित ट्रेड में आवेदन के अनुसार आपको दस्तावेज सत्यापन हेतु मंडल रेल प्रबंधक कार्यालय स्थापना राजकोट को रिपोर्ट करना है। उक्त जगह पर उपस्थित होना है। दस्तावेज सत्यापन के समय निम्नलिखित मूल प्रमाण पत्र दस्तावेजों का होना जरूरी है। तो यहाँ पर बोला गया है कि आपको किन किन डॉक्यूमेंट को लेकर आना है, वो आपको बोला गया है। डेट यहाँ पर आपकी अलग हो सकती है क्योंकि एक ही दिन सभी कैंडिडेट को नहीं बुलाया जाएगा, यानी आपको अपने कॉल लेटर में डेट चेक कर लेना है कि किस डेट को आपको बुलाया गया है, तो उस डेट में उस स्थान पर आपको जाना होगा ताकि आप अपनी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया करा पाएँ। तो यहाँ पर ऑनलाइन किए हुए आवेदन की प्रति आपको ले जाना है, टेंथ की मार्कशीट ले जानी है, डेट ऑफ बर्थ प्रूफ के लिए आपको एसएलसी सर्टिफिकेट यानी ले जाना है, यानी आपका मार्कशीट के साथ जो आता है।
इसके अलावा आपकी मार्कशीट की सभी सेमेस्टर की सर्टिफिकेट ले जाना है। इसके अलावा अगर आपकी एनुअल सर्टिफिकेट है तो आप उसे ले जाइए। इसके अलावा एनसीवीटी द्वारा नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट आपको एनसीवीटी या एससीवीटी द्वारा जारी किया गया हो, प्रोविजनल नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट ले जाना होगा। पासपोर्ट साइज के दो फोटोग्राफ ले जाना होगा, आधार कार्ड ले जाना होगा या और पैन कार्ड ले जाना होगा। अब बात करेंगे एनेक्सर बी, सी, जी, एच और ई के बारे में। तो यहाँ पर जिन कैंडिडेट्स ने जिस कैटेगरी के आधार पर फॉर्म को फिल किया है उन्हें उसी एनेक्सर का जो है फॉर्मेट में सर्टिफिकेट बनवा के ले जाना होगा। बात करेंगे एस सी एस टी वाले कैंडिडेट्स की तो उन्हें एनेक्सर बी में ले जाना होगा। ओबीसी वाले नॉन क्रीमिलियर कैंडिडेट को एनेक्सर सी में ले जाना होगा। एनेक्सर जी में ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट ले जाएंगे। एनेक्सर एच सभी के लिए जो है यहाँ पर लागू होता है, यानी मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट आप सभी को ले जाना होगा। एनेक्सर एफ पीडब्ल्यूडी और जो डिसेबल कैंडिडेट हैं या डिसेबिलिटी वाले कैंडिडेट हैं उन्हें ले जाना होगा। तो ये एनेक्सर का जो वीडियो है हम अगला वीडियो में आपको सभी एनेक्सर जो है प्रोवाइड कराने वाले हैं। अगर आप भी एनेक्सर को ढूंढ रहे हैं और आपको आसानी से नहीं मिल पा रहा है तो हमारे नेक्स्ट वीडियो में आप वॉच कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दे दी जाएगी और जिस एनेक्सर को आप प्राप्त करना चाहते हैं वहां से ईजीली आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो इतनी जानकारी है। यहाँ पर बोला गया है कि आपको कोरोना का ध्यान रखना है, इसलिए कौन-कौन सी सुरक्षा रखना है। तो कोविड दो हज़ार उन्नीस को ध्यान में रखते हुए मास्क और सैनिटाइज़र का उपयोग और दूरी बनाए रखने के लिए आपको निवेदित किया गया है। तो यहाँ पर एनेक्सर का वीडियो आपको अगला मिल जाएगा। अगर आपके लिए यह जानकारी इन्फॉर्मेटिव है और तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर आप अभी भी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी प्र-, इसके अलावा बात करेंगे लोअर परेल मुंबई डिवीज़न की, तो यहाँ का जो है अपडेट्स डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया हो चुकी है। अब ज्वाइनिंग के लिए बुलाया जाएगा। जिन कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ है उन्हें मेल आ चुके हैं। और बात करेंगे दाहोद डिवीज़न की, तो दाहोद डिवीज़न में भी डीवी चल रहा है, यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चल रहा है। बड़ोदरा डिवीज़न का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो चुका है। अहमदाबाद डिवीज़न का भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रनिंग में है, यानी चल रहा है, कुछ कैंडिडेट्स का हो चुका है। इसके अलावा अदर रेलवे बोर्ड की बात करेंगे तो अदर रेलवे बोर्ड से अभी जो है नॉर्थ सेंट्रल रेलवे में एक नया वैकेंसी आया हुआ है। अगर आपने उसका फॉर्म फिल नहीं किया है तो आप उसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। उसकी जानकारी, उसके बारे में पूरी जानकारी हमने नेक्स्ट भी पिछले वीडियो में दिया हुआ है। अगर आपने वो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक पर क्लिक करके आप उस वीडियो को वॉच कर सकते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, आपके लिए अगर यह जानकारी इन्फॉर्मेटिव है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप अभी भी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि आईटीआई से जुड़ी हर ट्रेड की, हर गवर्नमेंट जॉब्स की इन्फॉर्मेशन हम आपको प्रोवाइड करते हैं। अगर आपके लिए वीडियो उपयोगी है तो लाइक करना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.